हाँ तो जी नमस्कार, कैसे आप सभी? मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो में sarlikaran यानी कि bodmas के रूल को आपको बहुत ही अच्छे तरीके से, बेहतरीन तरीके से समझाने का प्रयास किया गया है इस वीडियो में, ताकि आप कभी भी आगे चल करके इस तरह का सवाल में मिस्टेक ना करें। देखिए, जब भी इस तरह का सवाल आता है तो 90% स्टूडेंट क्या करते हैं, कहीं ना कहीं मिस्टेक कर देते हैं। इसलिए मिस्टेक कर देते हैं क्योंकि उसके पास सही कंसेप्ट नहीं होता है और उसको बढ़िया से समझाया नहीं जाता है। तो आज के इस वीडियो में आपको इतना अच्छा से समझा दिया जाएगा ताकि आपको बार-बार इस तरह का वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़े और bodmas का सवाल में गलती होने की संभावना कम हो जाए। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करेंगे। यदि आप इस चैनल पर नए आए हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे सब्सक्राइब का बटन दिया हुआ, वहां दबा करके जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इस तरह का वीडियो, बेसिक math से संबंधित वीडियो बनाता रहता हूं। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले देखिए, शुरुआत करने से पहले आपको bodmas के बारे में जानना पड़ेगा, है ना। बोडमास का जो बेसिक नियम है, बोडमास आखिर उसका जो फॉर्मूला, ये फुल फॉर्म होता है वो क्या होता है, तो उसको एक एक चीज़ को यहाँ पर अलग सा पेज में लिख करके लाया गया है। तो आप इसको अच्छे से समझिए और ध्यान दीजिए कि पहले सबसे पहले क्या, किसको, किसका क्रिया किया जाता है। ठीक है, जैसे यहाँ पर देखिए bodmas लिखा हुआ, ठीक है ना, bodmas B O D M A S, ठीक है, bodmas. तो इसमें क्या होता है कि bodmas एक छोटा सा रूप है, इसका बड़ा रूप इस तरीके से होता है। देखिए कितना बड़ा रूप है, कितना बड़ा चीज इसमें होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या है, बी फोर होता है ब्रैकेट, अंग्रेजी में बोलते हैं ब्रैकेट, और हिंदी जो होता है इसका ब्रैकेट का कोष्टक। और कोष्टक कितने प्रकार के होते हैं, तो कोष्टक चार प्रकार के होते हैं। अभी तक आप लोगों ने तीन प्रकार ही सुना होगा, लेकिन आज के इस वीडियो में आपको चार प्रकार के कोष्टक को यहाँ पर सॉल्व करके दिखाया जाएगा। और इसमें से सबसे पहले जो कोष्टक होता है वो होता है क्या, रेखा कोष्टक। ठीक है, सबसे पहले इसी कोष्टक का क्रिया किया जाता है, इसको बोलते हैं रेखा कोष्टक, सिर्फ लाइन के रूप में रहेगा। इसके बाद जो क्रिया करते हैं हम लोग, ये छोटी कोष्टक है ना, छोटी स्मॉल ब्रैकेट। इसके बाद मझली कोष्टक यानी कि मिडिल ब्रैकेट, और सबसे आखिरी में करते हैं बड़ी कोष्टक यानी कि बिग ब्रैकेट का। ठीक है, इसके बाद जो है आपका ओ, ओ फॉर, ओ फोर होता है ऑफ, ऑफ मतलब का, हिंदी में होता है का, और इसका जो चिन्ह होता है गुना का, ठीक है ना, गुना का चिन्ह लगा देते हैं जहां भी आपको का लिखा हुआ रहेगा। तो इसके बाद है डी, डी फोर होता है डिवाइड या डिवीजन भी बोल सकते हैं, इसका हिंदी होता है भाग, भाग का चिन्ह इस तरीके से होता है। इसके बाद है एम, एम फोर होता है मल्टीप्लाई या मल्टीप्लिकेशन, जिसका कि हिंदी होता है गुना, और इस तरह से चिन्ह होता है, आप सभी तो जानते ही हैं। <clears throat> इसके बाद है आपका ए, ए फोर होता है एडिशन, एडिशन यानी कि जोड़, एडिशन का हिंदी होता है जोड़, और इस चिन्ह जो होता है इस तरह से होता है। सबसे लास्ट में आखिरी में जो क्रिया करते हैं वो सब्ट्रैक्शन, एस फोर सब्ट्रैक्शन यानी कि घटाव का। ठीक है, तो ये जो नियम है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप एक, एक बार क्या कीजिए, अपने मोबाइल में इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है, ताकि आप भविष्य में इसको बार बार जब रिपीट करेंगे तो आपको याद रहेगा। ठीक है, तो चलिए सवाल के द्वारा समझते हैं ताकि ज़्यादा समझ में आए।
सबसे पहला नंबर का सवाल यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो सवाल का लेवल है धीरे धीरे आपको टफ किया गया है ना, धीरे धीरे सवाल का लेवल को बढ़ाया गया है। तो सबसे पहले बिल्कुल सरल सवाल है, उसके बाद उसे थोड़ा सा टफ लेवल का, उसके बाद आखिरी में जो सवाल है, इस सवाल में विद्यार्थी कहीं ना कहीं गलती कर ही देते हैं। तो आप इस सवाल को आखिरी तक देख करके जरूर जाइएगा और समझ करके जाइएगा। तो चलिए सबसे पहला सवाल जो है उसको लिखते हैं। नंबर एक में जो सवाल हम लोग का दिया हुआ है वो है पंद्रह भागा में तीन, पंद्रह भाग में कितना है तीन, जोड़ है चौदह गुना पाँच घटा आठ जोड़ दो, ठीक है। इस तरीके से हम लोग का सवाल है। तो इसमें आपको क्या करना देखना, इसमें देखना है कि कौन कौन सा चिन्ह है, मतलब क्या क्या चीज़ इस सवाल में लगा हुआ है। तो यहाँ पर देखिए भाग है, जोड़ है, गुना, घटा और फिर जोड़, मतलब चार तरह के चिन्ह है। तो आपको बताया गया था चिन्ह अगर यदि आ जाए तो सबसे पहले किसका क्रिया करते हैं, भाग का, उसके बाद गुना का, तब जोड़ का, तब घटाव का, है ना। तो सबसे पहले भाग का क्रिया करेंगे। तो यहाँ पर देखिए पंद्रह भागा तीन है, तो पंद्रह में से तीन में भाग, पंद्रह में तीन से भाग देना है तो क्या होगा, तो यहाँ पर अगर इस तरह से अगर यदि आपको नहीं होता यहाँ पर तो ऐसे भी दे सकते हैं, तीन से भाग देना कितना में, पंद्रह में, कितने बार में लगेगा, पाँच बार में, पाँच तिहाई पंद्रह होता है, ठीक है ना। ये पंद्रह पूरा पूरा कट जाएगा जब इसको घटाव किया जाएगा। तो अर्थात देखिए इन दोनों पद के बदले में हम लोग सिर्फ लिख सकते हैं क्या, पाँच, है ना, भाग देने के बाद पाँच आ गया। उसके बाद जोड़ देंगे, बाकी जो भी संख्या है उधर जो भी संख्या उसको जैसे का वैसे लिखते हैं, ठीक है, इस तरीके से लिख लिए। अब देखिए भागा का क्रिया करने के बाद कौन सा आ, कौन सा चिन्ह का क्रिया करते हैं, तो गुणा का क्रिया करते हैं। तो यहाँ पर जो भी है इसके अलावे उसको जैसा का वैसा लिखेंगे, ठीक है। चलिए अब क्या करना है, चौदह गुना में पाँच, चौदह पंचे कितना होता है, चौदह को पाँच से गुना करेंगे तो चौदह पंचे होता है सत्तर, तो यहाँ पर लिखेंगे सत्तर, ठीक है ना, सत्तर लिखेंगे। बाकी जो चीज़ जो भी संख्या जैसा है उसको वैसा ही यहाँ पर नीचे लिख देना है। अब देखिए आपके पास दो तरह का चिन्ह बचा हुआ है, जोड़ और घटा का। तो सबसे पहले जोड़ और घटा में जोड़ का क्रिया करते हैं। तो जिसके जिसके सामने जोड़ है तो उसको एक साथ जोड़ लेना। जैसे यहाँ पर पाँच के सामने कुछ नहीं है तो प्लस का चिन्ह यानी कि जोड़ का चिन्ह है। यहाँ सत्तर के सामने जोड़ का चिन्ह लगा हुआ है और इस दो के सामने जोड़ का चिन्ह लगा हुआ है, ठीक है। तो इन दोनों, इन तीनों संख्या को जोड़ लेंगे एक बार में, ठीक है। तो जोड़ने के बाद देखिए सत्तर जोड़ पाँच करेंगे पचहत्तर, पचहत्तर में दो जोड़ेंगे तो कितना होगा सतहत्तर, है ना, सेवेंटी सेवन। माइनस आठ है तो यहाँ माइनस आठ लिखेंगे। इसके बाद अब क्या करना है, आखिरी स्टेप हम लोग का बच गया, सतहत्तर में आपको कर देना है माइनस आठ को कितना बचेगा, तो सत्रह में आठ को घटाएंगे तो कितना होगा, नौ हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि इसमें से घटाव नहीं किया जा सकता था क्योंकि ये बड़ी संख्या था, इसलिए एक हासिल लिया गया तो सत्रह बना, सत्रह में से आठ घटाए तो नौ और यहाँ बच गया कितना छः, तो ये उनहत्तर हो गया, सिक्सटी नाइन। ये इस सवाल का आपका आंसर हो गया, ठीक है ना। तो इस तरह से देखिए आप ये पहला नंबर आपको समझा दिया गया है। इसके बाद क्या है, दूसरा नंबर का सवाल। दूसरा नंबर का सवाल में बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको भी समझिए। सवाल है आपका क्या, उन्नीस घटा में दस भागा पाँच जोड़ तीन, उसके बाद इंटू में है सात घटा में चार। ये सवाल आपको दिया गया है, ठीक है। तो इसमें क्या करना है प्यारे बच्चों, सबसे पहले इसमें करना है क्या, भाग या कोष्ठक। क्या करना है आप ही लोग बताइए, सबसे पहले कमेंट कीजिए क्या करना है। देखिए यहाँ पर आपको जोड़ घटाव और कोष्ठक है, तो कोष्ठक का क्रिया सबसे पहले करेंगे। आपको बताया गया था bodmas में ब्रैकेट यानी कि बी फोर ब्रैकेट होता है, तो सबसे पहले ब्रैकेट का क्रिया करते हैं। तो यहाँ पर जो ब्रैकेट के अंदर है उसका क्रिया करेंगे, बाकी जो भी चीज़ जैसा भी है उसको वैसा ही लिख देना। उन्नीस घटा में दस भागा पाँच जोड़ तीन, यहाँ पर देखिए सात घटा में कितना है, सात घटा में चार है, तो सात में चार को घटा लीजिए क्योंकि कोष्टक का काम हम लोग को करना है। तो सात में चार घटाएंगे तीन बचेगा, तो यहाँ लिखेंगे तीन। अब आपको यहाँ पर देखना कि ये जो कोष्टक है और इसके यहाँ पर तीन है, तो कोष्टक और तीन के बीच में कुछ नहीं तो गुणा का चिन्ह होता है, ठीक है, गुणा का चिन्ह होता है, यहाँ गुणा का चिन्ह देंगे। तो जब भी आप कोष्टक के अंदर का काम खत्म कर देंगे तो कोष्टक ऑटोमेटिक हट जाता है, मतलब अपने आप हट जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर प्यारे बच्चों अब क्या करना है, उन्नीस, अब देखिए यहाँ पर घटा देना है, घटा का चिन्ह दस भागा पाँच है, मतलब पाँच से दस में भाग देना है, कितने बार में लगेगा, तो यहाँ पर इस तरीके से दे करके देखिए पाँच से दस में भाग देना है। सॉरी बच्चों लाइन चले गया अभी। चलिए क्या करना है हम लोग को, यहाँ पर पाँच में पाँच से दस में भाग देना, कितने बार में लगेगा, तो पाँच दूना दस, दस दो बार में लगेगा। इसको जब माइनस करेंगे तो कट जाएगा, यानी कि हम लोग को क्या करना है, दो यहाँ पर लिखना है। दस में जब पाँच से भाग दिए कितने बार में लगा, दो बार में। जोड़ का चिन्ह है तो जोड़ का चिन्ह देंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए क्या है, तीन गुना तीन है, तो अभी इसको जैसा का वैसा ही लिखते हैं, क्योंकि हम लोग को एक एक स्टेप करके आगे बढ़ना है। अभी भाग का क्रिया किए थे तो अब इसके आगे जो करेंगे तब गुना का क्रिया करेंगे। उन्नीस घटा में दो, अब देखिए जोड़ का चिन्ह देकर के तीन गुना तीन करेंगे तो तीन तिहाई नौ हो जाएगा। प्यारे बच्चों अब देखिए यहाँ पर प्लस का चिन्ह किसके किसके आगे लगा हुआ, नौ के आगे प्लस है और उन्नीस के आगे क्या है, कुछ नहीं तो प्लस है, तो उन्नीस और नौ को जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, अट्ठाईस हो जाएगा। घटा में क्या करना है, दो, ठीक है ना। जब इनको घटाएंगे अट्ठाईस में दो घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, ये छब्बीस होगा। तो इस सवाल का जो आंसर आया वो क्या आ गया, छब्बीस आ गया। बहुत ही बेहतरीन तरीके से हम लोग बना लिए हैं। इसके बाद चलिए जो तीसरा नंबर का सवाल है, यहाँ से बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल की शुरुआत होती है, ठीक है ना। यहाँ पर आपको कोष्टक को हल करना है, ठीक है। कोष्टक देखिए तीसरे नंबर का सवाल इस तरीके से है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, एक अलग सा पेज लेते हैं क्योंकि इस पेज में अब जगह नहीं बचा है। तो क्या होगा, देखिए तीसरे नंबर का सवाल को यहाँ पर लिखते हैं।
आपका सवाल है सोलह जोड़ सात घटा में तीन, कोष्टक है मझली कोष्टक, आ, उसके बाद है फिर तीन जोड़ दो, फिर छोटी कोष्टक तीन घटा दो कोष्टक बंद, ठीक है, इस तरह से कोष्टक बंद कर दिया गया। तो इसको देखिए हल करेंगे, कैसे करेंगे देखिए आपको क्या बताया गया था कि bodmas में सबसे पहले बी से ब्रैकेट है ना, बी से ब्रैकेट देखिए शुरुआत में ही आपको बता दिए थे, बी से ब्रैकेट यानी कि कोष्टक का काम करते हैं। तो कोष्टक में कौन सा कोष्टक सबसे पहले अगर रेखा कोष्टक रहेगा रेखा, अगर नहीं है तो इसके बाद जो है क्या करते हैं छोटी कोष्टक, इसके बाद मझली और सबसे लास्ट में बड़ी कोष्टक का काम करते हैं। तो यहाँ पर दो ही तरह का कोष्टक है, एक मझली कोष्टक है और लास्ट में छोटी कोष्टक है। तो सबसे पहले इसका क्रिया कर लेंगे, इसके अंदर जो भी रहेगा इसका क्रिया कर लेते हैं। तो बाकी चीज़ को जैसा का वैसा लिखते हैं, सोलह जोड़ सात घटाओ में तीन, तीन जोड़ दो, तीन में दो घटाएंगे क्या बचेगा, एक बचेगा, तो यहाँ लिखेंगे एक। ये कोष्टक और दो के बीच में कौन सा चिन्ह होगा, तो गुना का चिन्ह होगा, गुना दीजिए। इसके बाद क्या होगा, ये जो छोटी कोष्टक है जब इसका क्रिया कर लेंगे तो ऑटोमेटिक कोष्टक खत्म होगा। अब बचेगा हम लोग के पास सिर्फ मझली कोष्टक है ना, मझली कोष्टक सिर्फ बचेगा, ठीक है ना। अब चलिए क्या करना हम लोग को, सोलह सोलह जोड़ सात, सोलह जोड़ सात, इसके बाद क्या होगा देखिए माइनस में तीन, इसके अंदर जो भी चीज़ है उसका क्रिया करते हैं। मझली कोष्टक अभी नहीं हटेगा जब तक इसका काम नहीं हो जाता है। तीन जोड़ क्या होगा, दो गुना एक करेंगे तो दो ही होगा, अभी तक भी नहीं हटा है क्योंकि इसके अंदर का काम पूरा नहीं हुआ है। सोलह जोड़ सात घटा में तीन और तीन दो कितना होता है, पाँच होता है। अब इसके और इसके बीच में गुना का चिन्ह होगा तो यहाँ पर देंगे गुना का चिन्ह, ठीक है ना, गुना का चिन्ह दे दिए। इसके बाद देखिए यहाँ पर क्या करना है, अब बाकी चीज़ को जैसा को वैसा लिखेंगे, आपको गुना का क्रिया इसके बाद करना है क्योंकि गुना बचा हुआ है यहाँ पर, तीन को पाँच से गुना करेंगे पाँच तिहाई पंद्रह, ठीक है ना, पाँच तिहाई पंद्रह। यहाँ पर देखिए सोलह और सात है, दोनों को जोड़ देंगे, चूंकि सोलह के सामने भी प्लस का चिन्ह है तो जोड़ वाले को एक साथ जोड़ देंगे। सोलह सात कितना होगा, तेईस होगा, यहाँ पर लिखेंगे तेईस, घटा में है पंद्रह तो यहाँ पर पंद्रह दे देंगे। इसके बाद तेईस में से पंद्रह को माइनस करेंगे क्या हो जाएगा, पंद्रह आठ तेईस होता है, तो यानी कि आठ बचेगा आखिरी में। देखिए इतना बड़ा सवाल का आंसर हम लोग का एक लाइन में निकल गया, कितना आठ आ गया इस सवाल का आंसर। तो इस तरीके से तीसरे नंबर के सवाल को भी हल कर लिया गया है। आगे चलते हैं, आगे देखते हैं इस तरह का बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है चौथे नंबर में, जो कि आपको इस तरह से दिया हुआ है, सभी प्रकार का कोष्टक लगा हुआ है ना, तीनों कोष्टक लगा हुआ है। तो इसको सबसे पहले यहाँ पर इसी पेज में लिख लेते हैं। आपका सवाल है बीस जोड़ आठ है ना। बीस जोड़ आठ, उसके बाद बड़ी कोष्टक तीन जोड़ पाँच, उसके बाद है मझली कोष्टक छः घटा में दो जोड़ चार, उसके बाद छोटी कोष्टक नौ घटा में पाँच, कोष्टक सभी तो सभी कोष्टक क्या कर दिया, बंद कर दिया यहाँ पर, ठीक है। सभी प्रकार का कोष्टक को बंद कर दिया। आपको क्या करना है, यहाँ पर सबसे पहले कोष्टक का काम करेंगे। कोष्टक में सबसे पहले छोटी कोष्टक का काम करते हैं, ठीक है ना। छोटी कोष्टक में देखिए आपका क्या दिया हुआ है, यहाँ पर देखिए, ठीक है, नौ माइनस पाँच दिया हुआ है, तो बाकी चीज़ को जैसा का वैसा लिखेंगे। सबसे पहले छोटी कोष्टक काम करेंगे, बीस जोड़ आठ, तीन जोड़ पाँच, छः घटा में दो जोड़ चार, नौ में से पाँच घटाएंगे तो कितना बचेगा, चार ही बचेगा। अब यहाँ पर चिन्ह कौन सा होगा, तो गुणा होगा। आपको बार बार ये चीज़ बता रहे हैं, है ना। जब कोष्टक हटेगा तो ये चार और कोष्टक के बीच में हमेशा गुणा का चिन्ह रहता है, तो गुणा का चिन्ह लगाए। देखिए छोटी कोष्टक अपने आप हट जाएगा क्योंकि इसका काम कर लिए हैं। अब बचेगा सिर्फ मझली कोष्टक और बड़ी कोष्टक, ठीक है। अब इसके बाद छोटी कोष्टक का काम कर लिए हैं तो क्या करेंगे, मझली कोष्टक का काम करेंगे। तो बाकी चीज़ को जैसा का वैसा लिखेंगे, बीस जोड़ आठ, तीन जोड़ पाँच, मझली कोष्टक छः घटा में दो, यहाँ पर चार गुना चार करना हम लोगों को क्या हो जाएगा, जोड़ का चिन्ह देकर के चार चौका सोलह, यहाँ पर सोलह होगा। अभी तक हम लोग का मझली कोष्टक का काम पूरा नहीं हुआ है, ठीक है। आगे स्टेप में करेंगे फिर से वही चीज़, बाकी चीज़ को लिखते जाएंगे। सबसे पहले मझली कोष्टक का काम को हम लोग को कर लेना है। तीन जोड़ पाँच, यहाँ से देखिए क्या करना है, देखिए छः को छः और सोलह जुड़ जाएगा क्योंकि छः के सामने कुछ नहीं तो यहाँ प्लस का चिन्ह है, इसके आगे भी प्लस का चिन्ह है, तो सोलह और छः कितना हो जाएगा, बाईस होगा। तो यहाँ पर लिखेंगे बाईस, घटाव का चिन्ह है तो घटाओ दो। जब तक कोष्टक का काम पूरा नहीं होता है कोष्टक नहीं हटाया जा सकता है, इसलिए अभी इसका काम बाकी है। तो क्या करेंगे, बीस जोड़ आठ, तीन जोड़ पाँच। अब देखिए इस बार कोष्टक क्या हो जाएगा, हट जाएगा। कैसे हट जाएगा, क्योंकि दो ही चीज़ यहाँ पर बचा हुआ है, तो बीस में जब बाईस में दो घटाएंगे तो बीस होगा, यहाँ पर लिखेंगे बीस, लेकिन चिन्ह कौन सा होगा, जब भी कोष्टक हटता है तो चिन्ह आता है गुणा का, यहाँ गुणा का चिन्ह देंगे, ठीक है। अब क्या करना है, बीस जोड़ आठ बड़ी कोष्टक तीन जोड़ में पाँच को बीस से गुणा करेंगे तो बीस पंचे कितना होता है, एक सौ, एक सौ होगा। अभी तक कोष्टक इसका बड़ी कोष्टक नहीं हटा है, तो क्या करेंगे, आगे वाला स्टेप में, इस वाला स्टेप में हट जाएगा ये।
आठ, आठ गुना यहाँ पर तीन जोड़ एक सौ करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ तीन हो जाएगा, है ना। जब भी कोष्टक हटेगा तो गुना का चिन्ह यहाँ पर देना पड़ता है, तो एक सौ तीन ही है, ठीक है। अब क्या करना है प्यारे बच्चों, यहाँ पर देखिए जोड़ का चिन्ह है और गुना का चिन्ह है, तो सबसे पहले गुना की क्रिया करेंगे दोनों में से। तो तीन को एक सौ, एक सौ तीन को आठ से गुना करना है, एक सौ तीन को आठ से गुना करना है, तो इस तरीके से यहाँ पर कर ले रहे हैं। आठ को तीन से गुना करेंगे तो आठ तीन चौबीस, चूँकि यहाँ जीरो है तो इसलिए चौबीस को पूरा पूरा चौबीस लिख दिए हैं। आठ एकम आठ, तो आठ सौ चौबीस आया, बीस जोड़ बीस जोड़ आठ सौ चौबीस। जब इन दोनों को जोड़ेंगे तो क्या होगा, देखिए चार जीरो जोड़ चार चार ही होगा और दो दो चार होगा, फिर अंत में यहाँ पर आठ, आठ सौ चौवालीस। इस सवाल का जो आंसर आया है, इतना लंबा सवाल का आंसर आया कितना, आठ सौ चौवालीस। तो इस तरीके से इस सवाल को भी हल कर लिए हैं। अब चलिए आखिरी जो सवाल आपका बचा हुआ बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको समझना बहुत जरूरी है। यहाँ पर देखिए क्या करना है, देखिए पाँच नंबर का सवाल जो है सबसे पहले इसको लिख लेते हैं। सवाल है हम लोग का पच्चीस जोड़ दो बड़ी कोष्ठक उन्नीस जोड़ पाँच घटा में दो मझली कोष्ठक तीन जोड़ दो छोटी कोष्ठक तीन जोड़ पाँच यहाँ पर रेखा कोष्ठक फिर भागा का चिन्ह देकर के चार है। इस तरह से सभी प्रकार का कोष्ठक को बंद कर दिया गया अंतिम में, ठीक है ना। चलिए अब हो गया। आपको बताए थे जब चारों तरह का कोष्टक लगा हुआ रहेगा तो सबसे पहले आपको किसका क्रिया करना है, तो सबसे पहले करना है आपको रेखा कोष्टक का, उसके बाद ये छोटी कोष्टक का, है ना, छोटी कोष्टक का, इसके बाद ये मझली कोष्टक का क्रिया करते हैं, है ना, मझली कोष्टक, और सबसे अंतिम में बड़ी कोष्टक की क्रिया करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले ये जो रेखा कोष्टक है इसका काम करेंगे, बाकी जितना भी चीज़ है उसको जैसा का वैसा ही लिख देंगे। पच्चीस जोड़ दो उन्नीस जोड़ पाँच घटा दो मझली कोष्टक तीन जोड़ दो छोटी कोष्टक। यहाँ पर देखिए ये वाला काम हम लोग को कर लेना है। हालांकि हम लोग के पास तीन तरह का, यहाँ दो तरह का चिन्ह है, जोड़ का और भाग का। तो नियम से पहले भाग का करना चाहिए था, लेकिन यहाँ भाग नहीं होगा। क्यों नहीं होगा प्यारे बच्चों? क्योंकि तीन और पाँच के ऊपर में कोष्टक चढ़ा हुआ है, तो सबसे पहले कोष्टक का ही काम करते हैं। तो तीन और पाँच जुड़ जाएगा आपस में, ठीक है ना। तो जोड़ेंगे तो क्या होगा, आठ हो जाएगा, आठ हो जाएगा, और यहाँ भागा के रूप में चार। अब क्या हुआ कि ये रेखा कोष्टक जो था वो हट गया, क्योंकि इन दोनों को जोड़ दिया तो ऑटोमेटिक वो हट जाएगा। अब बचेगा ये सब नॉर्मल कोष्टक यहाँ पर बचा हुआ है। अब क्या करना हम लोग को छोटी कोष्टक का काम करना है। पच्चीस और जोड़ दो, बाकी चीज़ को जैसा का वैसा लिखते हैं, उन्नीस जोड़ पाँच घटा दो। अब यहाँ पर देखिए क्या करना है, बाकी चीज़ को यहाँ पर लिखते जाते हैं। दो, आठ में से चार, आठ में चार से भाग देंगे कितना बचेगा, तो दो होगा, दो बार में लगेगा, चार दूना आठ होता है। तो यहाँ पर जो चिन्ह होगा कौन सा होगा, गुना का चिन्ह होगा, ठीक है ना, गुना का चिन्ह होगा। अब क्या हुआ, ये दोनों का काम हो गया, तो मतलब ये छोटी कोष्टक ऑटोमेटिक हट जाएगा, बचेगा क्या, सिर्फ मझली कोष्टक बचेगा और बड़ी कोष्टक बचेगा। यहाँ पर देखिए आपका क्या है, पच्चीस जोड़ दो, उन्नीस जोड़ पाँच घटाओ दो। अब क्या करना है, दो को दो से गुना कर लेना है इस कोष्टक के अंदर, है ना। मझली कोष्टक के अंदर क्या क्या है, तीन जोड़ दो गुना में दो, यहाँ पर इन दोनों को पहले गुना करेंगे, उसके बाद दो दो, दो दूना चार, चार को तीन से जोड़ेंगे, चार तीन सात, यहाँ पर लिखेंगे सात, है ना, सात। तो यहाँ पर देखिए चिन्ह कौन सा आएगा, तो गुना का चिन्ह आएगा, क्योंकि कोष्टक हट रहा है, तो क्या होगा, अब बड़ी कोष्टक हो जाएगा। अब मझली कोष्टक हट गया, अब सिर्फ बड़ी कोष्टक बचा। यहाँ पर होगा पच्चीस जोड़ दो, बड़ी कोष्टक अभी नहीं हटाएंगे क्योंकि बहुत सारा काम करना बाकी है। तो यहाँ पर क्या होगा, उन्नीस जोड़ पाँच घटा में सात गुना दो है तो सात दूना चौदह, पच्चीस जोड़ दो, देखिए क्या होगा, उन्नीस और पाँच जुड़ जाएगा, है ना, कितना होगा, उन्नीस पाँच चौबीस हो जाएगा, ठीक है ना, चौबीस, और घटा में कितना है चौदह, चौदह को क्या करना पड़ेगा, घटाना पड़ेगा, तो ये बचेगा क्या, दस बचेगा। तो यहाँ पर लिखेंगे दस, ठीक है, इन, इन सभी का क्रिया करने के बाद दस आया, और बीच में जो चिन्ह होगा कौन सा होगा, गुना का होगा। अब देखिए क्या बच गया यहाँ पर, पच्चीस जोड़ दो गुना दस करेंगे तो बीस होगा, दस गुना बीस होता है, बीस लिखेंगे। अब प्यारे बच्चों यहाँ पर क्या कर सकते हैं हम लोग, आखिरी में एक ही चिन्ह बचा है जोड़ का, पच्चीस में बीस को जोड़ेंगे तो जीरो में पाँच जुटा तो पाँच ही होगा, दो दो कितना होगा, चार होगा। तो इतना बड़ा सवाल का, इतना लंबा सवाल का आंसर देखिए कितना छोटा रूप में आ गया, तो इसका आंसर आया पैंतालीस, ठीक है, ये सवाल का आंसर पैंतालीस आया है। उम्मीद करते हैं कि आज की इस वीडियो से आपको जो है bodmas का पूरा रूल का कॉन्सेप्ट आपको आ गया होगा। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। इस तरह का वीडियो देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।